आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ Hello everyone, हमारे पास कोश्चन है Vector C is equal to 2 Lambda times A cross B vector प्लस 3 mu times B cross A vector and A cross B is not equal to 0 then C and C dot A cross B is equal to 0 then तो हमारे पास कोश्चन में 3 vectors given है Vector A, Vector B, Vector C ठीक है? और इसके लिए हमें 2 conditions given है Vector C जो है वो है 2 Lambda times A cross B vector और प्लस में 3 mu times B cross A vector ठीक है? और हमें ये भी given है कि C vector dot A cross B vector जो है वो 0 के equal है तो ये 2 conditions हमें giveन है फिर हमें ये कहा गया है कि A cross B vector जो है वो 0 के equal नहीं है तो इसका जो magnitude है वो भी 0 नहीं होगा ठीक है? तो अब हमें काम कड़ते है हमें पता है A cross B जो है वो minus B cross A के equal आता है ठीक है? तो B x A को लिख सकते हैं माइनस A x B यहाँ पर B x A जो लिखावा है इसको लिख सकते हैं माइनस A x B तो यह बन जाएगा हमारे पास C vector is equal to A x B common ले लेंगे तो A x B common लिया यहाँ पर आएगा 2 lambda times minus 3 mu ठीक है इस condition के तुरू हमने यह लिख दिया अब हम पूरे का dot product dot product ले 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 थे A x B के साथ तो यह आएगा C dot A x B is equal to A x B dot A x B into 2 lambda minus 3 mu यह आगया ठीक है अब यह तो हमें 0 के equal given है तो यह 0 आगया और A x B का dot product A x B के साथ करेंगे तो आएगा mod of A x B का square और into में है 2 lambda minus 3 mu ठीक है तो इन दोनों का multiplication 0 के equal given है तो यह तो यह 0 होगा यह फिर यह 0 होगा ठीक है अब हमें given है कि A x B जो है वो 0 के equal नहीं है vector A x B जो है वो 0 के equal नहीं है तो उसका जो magnitude आएगा वो भी 0 के equal नहीं होगा तो यह टंग जो है यह 0 के equal नहीं होगी तो इसको 0 होना पड़ेगा क्योंकि हमें यहापे 0 गिवन है तो 2 lambda minus 3 mu को 0 होना पड़ेगा तो यहाँ से हमारे पास condition आ गए 2 lambda is equals to 3 mu तो यह हमारा answer बन जाएगा अब यह हमें कौनसे option में गिवन है यह B option में गिवन है तो B option हमारा correct answer होगा Thank you